सुप्रभात बच्चों, आप सब कैसे हैं? आज आपकी शिल्पी मैम आपसे दोबारा मिलने आई है। तो बच्चों, ये वीडियो है प्रेप कक्षा के लिए और आज हम क्या सीखेंगे? आज हम सीखेंगे शिशु गीत या बाल गीत। तो आइए देख लेते हैं कि आज हम कौन सा नया बाल गीत सीखने वाले हैं। तो पहला बाल गीत जो आज हम सीखने वाले हैं वो कौन है? मेरी बिल्ली। और बच्चों, बिल्ली कैसे आवाज करती है? म्याऊं म्याऊं म्याऊं। तो चलो सीख लेते हैं झटपट से ये नया बाल गीत। मेरी बिल्ली, मेरी बिल्ली बड़ी सयानी, मेरी बिल्ली बड़ी सयानी, खाती न रोटी पीती न पानी, खाती न रोटी पीती न पानी, दूध मलाई चट कर जाती, दूध मलाई चट कर जाती, चूहे पांच मार कर खाती। फिर से करें। मेरी बिल्ली बड़ी सयानी, खाती न रोटी पीती न पानी, दूध मलाई चट कर जाती, दूध मलाई चट कर जाती, चूहे पांच मार कर खाती। कैसा लगा बच्चों ये पहला बाल गीत? अच्छा लगा? अब हम करेंगे दूसरा बाल गीत। वो कौन सा बाल गीत है बच्चों? मिट्ठू राम। तो यहाँ पे मिट्ठू राम किसका नाम है? मेरा नाम तो नहीं है, आपका नाम भी नहीं है। यहाँ पर मिट्ठू राम है नाम इस तोते का। तो सीख लेते हैं ये नया वाला बाल गीत या शिशु गीत। मिट्ठू राम, मेरा तोता मिट्ठू राम, खाता है किशमिश बादाम। मेरा तोता मिट्ठू राम, खाता है किशमिश बादाम, मीठे मीठे बोल सुनाता, मीठे मीठे बोल सुनाता, हम बच्चों का दिल बहलाता। फिर से बोलते हैं, मेरा तोता मिट्ठू राम, खाता है किशमिश बादाम, मीठे मीठे बोल सुनाता, हम बच्चों का दिल बहलाता। अब हम सीखेंगे तीसरा बाल गीत।
वो कौन सा बाल गीत है बच्चों? टकबक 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 टकबक। और टकबक टकबक कौन करता है? घोड़ा। तो चलो सीख लेते हैं। मेरा घोड़ा। इस बाल गीत का नाम है मेरा घोड़ा। कितना बढ़िया मेरा घोड़ा, जाता सात समंदर पार, दौड़ा जाता पेरिस लंदन, दौड़ा जाता पेरिस लंदन, दुर्की एक छलांगे चार। फिर से करें। कितना बढ़िया मेरा घोड़ा, जाता सात समंदर पार, दौड़ा जाता पेरिस लंदन, दौड़ा जाता पेरिस लंदन, दुर्की एक छलांगे चार। तो बच्चों, कैसा लगा आपको ये तीन बाल गीत आज मैम के साथ करने के लिए? अच्छा लगा? तो आपको इन बाल गीतों का घर पर बिल्कुल प्रयास करते रहना है, ठीक है? क्योंकि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। और शिल्पी मैम बहुत जल्द लौटेंगी और कुछ नए बाल गीत लेकर। तब तक टाटा।